कम से कम ग्राफ लगाने पर कितना कॉस्ट आता है तो मेरे वीडियो पर यही बहुत ही ज्यादा कमेंट आया है और मैं बहुत दिन से देख रहा हूं पढ़ रहा हूं कमेंट कि भाई मुझे 500 ग्राफ लगाने है या मुझे 1000 ग्राफ लगाने या 1500 ग्राफ लगाने है तो कि आपने तो चुछ Luckyक्ट करते ही दिखते हैं तुम्हें जाइब थृच्ट पर recycling फटा और दोर मेंधार耕हिए Pak iPhone घृटित भृष जाज़ा नहीं जाएर सब्सक्राइब के व्योंा में पड़ fight in the IRA पर मेरे वीडियो पर बहूत ज्यादा करते हूं दिखांब सिर्ज record जम आप अगर graph लगाते हैं तो आपका खर्च कितना आएगा ज़्यादा लगाने पर क्या फाइदा है और कम लगाने पर क्या फाइदा है या नुकसान है चलिए मैं आज की सूड़ो में को बताऊंगा सबसे पहले बात करते हैं मेरे hair transplant को लेके जब मैं अपना hair transplant करभा रहा था तो मेरा जो headline यह इतना उपर तक चला गया था दोनों side से हालां की कि किसी-किसी का beat से चला जाता है ठीक है तो किसी-किसी का बाल रहता है लेकिन बालों में बहुत ज्यादा gap रहता है सबका अलग अलग तरीके बाल उरता है किसी कुसी का मेरी तरह ही ऊड़ा होगा किसी किसी का बीज से ऊड़ गिया है, किसी किसी का बाल है लेकिन बहुत आदा ग्यापढ़ है उनको भी सर्जेरी करना ही पड़े गा लेकिन उनको से कुछ ऐसे बंद्धे हैं कि मतलब है Northern Haarline ठ लगेंगे या 800 लगेंगे या 1500 लगेंगे है तो इतना कम में ही वंद हो प्रफेत ली की आपका जो यह आ करा लगाएंगे मैं आपको बताऊ ही एक था इसका कोश्ट आता है ये स्टाल होता है और आप 500-600 रुवे में अपना सरजरी कर लोगे ऐसा नहीं है वाई अगर आपके जिसे ज़्यादा ग्राफ लग रहे हैं तो वहाँ पर कॉंपरमाइज हो सकता है कम हो सकता है ठीक है लेकिन अगर आप कम ग्राफ लगा रहे हैं और उसमें आप डॉक्रत को बोलोगे कि नहीं कर दें सब्सक्राइम कर लोगे एक जिसरेगा और आपका सरजरी एकडम बेस्ट करेंगा जैसा अपका हैरलाइन पहले था यहां ऑगर आप बजट को देखके चल रहे हो और और कोई ऐसे क्लेनिक में आप चले कहा हो जो आपका बज़ट पे कर दे रहा है कि हाँ 20,000 में मैं कर दूँगा या 15,000 में मैं कर दूँगा तो उनका सबसे पहले आप रिजल्ट देख लेना बिना रिजल्ट दिखाए आप उस क्लेनिक से अपना है टांस्प्रांट बिल्कुल भी मत करवाना पैसे भी जाएंगे बाल भी जाएंगे कोई फाइदा और खास करके व आप गलत क्लेनिक जाओगे तो वहाँ पर ठका जाओगे इसलिए अच्छे क्लेनिक से अपना सर्जरी करो दूसरा जो सबसे ज्यादा कमिंट आ रहा है कि भाई मैंने अपना है टांस्प्रांट करवा लिया लेकिन दवाईयों के लिए अब मेरे पास पैसे नहीं बचे हु पास यार तक अगर कॉस्ट चला जा रहा है तो यहां से आपको 2000 में आपको दवाईयां सारी मिल जाएंगी दवाईयां लोशन शेंपू सारा चीज मिल जाएगा तो अगर आपके भी बहुत ज्यादा खर्चे हो रहे हैं इस वेबसाइट पर आप चेक कर लेना आपकी दव आपका बजट पर इतना एफेक्ट नहीं करें अगर आपको कोई बीमारी है तो अच्छे डॉक्टर से दिखाना चाहिए डॉक्टर है आप जे कहां से पढ़ी है आपने डॉक्टर ही हम पढ़े नाई है प्रेक्टिशनर है अगर आपका 500 ग्राफ लगेगा या 1000 ग्राफ लगेगा पचीस से 30 एर पकड़ के चलना और दवाई और ब्लड डेस्ट का खर्चा अलग से आता है मैंने पिछले वीडियो में आपको बता रखा है कि दवाईों में कितने खर्च आ जाते हैं अब बाकी खर्चे कितने आते हैं वो सारे चीज मैंने बता दिया है अगर आप मेरे पूराने वीडियो नहीं देखे हो तो जाके देखो समझो उसके बाद हैट टांस्परांट कर और कहीं भी गलत क्लिनिक में जाके नहीं फसना जाज परताल करके कहीं भी काम किया जाता है ऐसा नहीं कि कम पैसा कहीं लग रहा है तो वहां पर आप जाके आग बंद करके अपना है टांस्प्रांट करवा लिए तो आप फस जाओगे ठीक है